कोशिशों का सिलसिला इस कदर जारी रखिए, मिलती है एक ही ज़िंदगी, अपना पल्ला भारी रखिए। संस्कृति नमस्कार साथियों, फिर आ गया रविवार और एक बार फिर उसी उम्मीद और विश्वास के साथ हम हाजिर हैं संस्कृति समाचार दर्पण का उनहत्तरवां अंक लेकर। हर बार की तरह इस बार भी आपके समक्ष कुछ महत्वपूर्ण सूचनाओं को संजोने का प्रयास किया है। यह अंक आपको आगामी आयोजित होने वाली समस्त गतिविधियों से अवगत कराएगा। ये समस्त सूचनाएँ विद्यार्थी एवं अभिभावकों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। विलंब ना करते हुए हमारे आज के सभी छात्र संवाददाताओं से मैं आग्रह करता हूँ कि वे हमें सभी समाचारों से अवगत करवाएँ।
संस्कृति विद्यालय स्कॉलर्स विंग शाखा पर एक नवंबर का दिन मध्य प्रदेश स्थापना दिवस के रूप में पूरी राष्ट्रीय गरिमा के साथ संपन्न हुआ। इस कार्यक्रम में विद्यार्थियों, शिक्षकों ने अपनी अपनी सामूहिक प्रस्तुतियाँ दी, साथ ही मध्य प्रदेश गान का गायन भी संपन्न हुआ। संस्कृति विद्यालय के शिक्षकों एवं विद्यार्थियों के द्वारा दिवाली के शुभ अवसर पर एक अनूठा प्रयास किया गया, जिसमें स्थानीय कलाकारों एवं उनकी कलाकृतियों को प्रोत्साहित करते हुए विद्यार्थियों को उन्हीं के द्वारा बनाए हुए दीपक तथा सजावटी सामान खरीदने हेतु प्रेरित किया गया। इसके पीछे मुख्य उद्देश्य विद्यार्थियों में एक दूसरे के साथ बिना किसी भेदभाव के खुशियाँ बांटने की भावना भरना रहा।
संस्कृति विद्यालय के विद्यार्थियों के कक्षा दसवीं एवं बारहवीं की प्री बोर्ड टर्म वन परीक्षाएँ आठ नवंबर से प्रारंभ होने जा रही हैं, जिनके लिए परीक्षा प्रवेश पत्रों का वितरण दीपावली के अवकाश के दौरान ही जारी कर दिया गया है। विद्यार्थी ऑफिस टाइम में विद्यालय की किड्स विंग शाखा से अपने प्रवेश पत्र प्राप्त कर सकते हैं। संस्कृति विद्यालय में अभी तक शासकीय कोविड 19 के नियमों को ध्यान में रखते हुए प्रतिदिन विद्यार्थियों को एक साथ नहीं बुलाया जा रहा था, बल्कि बारी बारी से एक दिन छात्राएँ और एक दिन छात्र ही विद्यालय में बुलाए जा रहे थे। लेकिन विद्यालय प्रबंधन के निर्णय अनुसार अब आने वाले सप्ताह से सभी विद्यार्थी अपनी अपनी कक्षाओं में एक ही साथ पढ़ाई कर सकेंगे। विद्यार्थियों से निवेदन है कि इस विषय में विस्तृत जानकारी प्राप्त करने हेतु वे अपने व्हाट्सएप ग्रुप का अवलोकन करें।
दिसंबर माह की 10 तारीख से कक्षा छठवीं, सातवीं एवं आठवीं की सी बी ए थ्री की परीक्षाएँ प्रारंभ होने जा रही हैं। इस हेतु आवश्यक निर्धारित पाठ्यक्रम विद्यार्थियों के कक्षा व्हाट्सएप ग्रुप पर साझा किया जा चुका है। विद्यार्थियों से निवेदन है कि इस हेतु वह अपने व्हाट्सएप ग्रुप का अवलोकन अवश्य करें। संस्कृति विद्यालय के विद्यार्थियों देश को सिंगल यूज़ प्लास्टिक से मुक्त कराने हेतु शपथ ग्रहण करते हुए निर्णय लिया है कि वह अपने जीवन में प्लास्टिक की थैलियों के स्थान पर कपड़े से बने हुए थैलों का ही इस्तेमाल करेंगे। साथ ही साथ दूसरों को भी ऐसा करने से रोकने का प्रयास करेंगे।
ताकि देश को स्वच्छ एवं कुशल बनाया जा सके। इसके अतिरिक्त विद्यार्थियों ने प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण की भी शपथ ग्रहण कर अपनी जागरूकता दिखाई।
आज़ादी का अमृत महोत्सव के हिस्से के रूप में देश भर में 150 ज़िलों में गंगा उत्सव गतिविधियों की योजना बनाई गई। गंगा उत्सव 2021 नदी महोत्सव 1 से 3 नवंबर तक मनाया गया, जिसमें संस्कृति विद्यालय के विद्यार्थियों के लिए एक प्रश्नोत्तरी तथा गंगा को स्वच्छ बनाने के लिए नारा लेखन प्रतियोगिताओं का आयोजन किया गया, जिसमें कक्षा छठवीं से बारहवीं तक के विद्यार्थियों ने अपनी सहभागिता दिखाकर एक जिम्मेदार नागरिक होने का कर्तव्य पूरा किया। नवंबर माह की पंद्रह तारीख का एक दिन प्रत्येक वर्ष विद्यालय के संस्थापक दिवस अर्थात फाउंडर्स डे के रूप में बड़े ही गरिमामय ढंग से मनाया जाता है। इस विशेष अवसर को यादगार बनाने के लिए विद्यालय के विद्यार्थियों द्वारा उनके शिक्षकों के सहयोग से कई प्रकार के कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा, जैसे विद्यालयीन प्रश्नोत्तरी, नृत्य गान, भाषण, लघु नाटिका आदि, जिसकी समस्त तैयारियाँ इस समय अपने चरम पर हैं। इस कार्यक्रम हेतु शिक्षकों के साथ साथ विद्यार्थियों का उत्साह देखते ही बनता है।
आज के लिए बस इतना ही। हम आशान्वित हैं कि आपको हमारा आज का अंक बेहद पसंद आया होगा। हम पुनः हाजिर होंगे कुछ नवीन खबरों के साथ। तब तक के लिए लेते हैं एक साप्ताहिक विराम। हम हमारे आज के सभी छात्र संवाददाताओं का आभार व्यक्त करते हैं एवं उनके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। विदा लेने से पूर्व उन्हीं पवित्र पंक्तियों को दोहराते हैं, सुखी बसे संसार सब, दुखिया रहे न कोय, यह अभिलाषा हम सबकी भगवान पूरी होए। सुखी रहिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।